यहां पे लड़ाई, हिंदुस्तान में लड़ाई हुनर और दलालों के बीच में है, धारावी और अदानी के बीच में है। ये धारावी आपका है, ये आपका है और ये आपका रहना चाहिए। यहां पे आपको आपका जो स्किल है, हुनर है, उसको सपोर्ट करना चाहिए। बैंक के दरवाजे आपके लिए खोलने चाहिए और यहां पे इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग सेंटर बनना चाहिए। ये है सच्चाई। ये धारावी मेक इन इंडिया है, ये है मेक इन इंडिया असली। और ये सोचते हैं कि देश दलालों से बनता है, देश दलाल नहीं बनाते, देश आप जैसे लोग बनाते हैं।
दोस्तों, ये जो बयान अभी आपने सुना है ये Congress नेता राहुल गांधी की ओर से भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान दिया गया बयान था। भारत जोड़ो न्याय यात्रा जब मुंबई के धारावी इलाके में पहुंची थी तब राहुल गांधी ने कहा था कि जो धारावी का पुनर्विकास का काम गौतम अदानी को दिया गया है वो गलत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी गौतम अदानी की जो धारावी का काम दिया गया है उसे लेकर हम लगातार बातचीत करते आए हैं और इसी चैनल पर आपने इससे संबंधित कई वीडियोस देखे हैं। लेकिन अब एक नया आरोप Congress के नेता इसी गौतम अदानी पर लगा रहे हैं। धारावी में पुनर्विकास के नाम पर जहां मुंबई के अलग अलग जगहों की जमीन उन्हें दी गई है, तो वहीं मुंबई के कुर्ला इलाके में जो एक डेयरी की 21 एकड़ जमीन थी वो भी अब गौतम अदानी को दिया जा रहा है। और इसे Congress के नेता और यहाँ पर जो नई सांसद बनी है Varsha Gaikwad, वो इसे एक नया स्कैम कह रही हैं, एक नया घोटाला कह रही हैं। अगर मैं बात करूं तो उसी इलाके में जो लोग हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं। तमाम मुंबई के कई इलाकों में हम देख रहे हैं कि गौतम अदानी को जो पुनर्विकास का काम दिया गया है उसके विरोध में लोग लगातार बात कर रहे हैं। लेकिन सवाल यहाँ पर यह भी है कि आखिर प्रधानमंत्री के दोस्त गौतम अदानी पर यह सरकार इतनी मेहरबान क्यों है? इसी पर हमने Varsha Gaikwad से बात की। Varsha Gaikwad धारावी से आती हैं, मुंबई Congress के अध्यक्ष हैं। पहले वो वहीं की विधायक थी, अब लोकसभा चुनाव के बाद वो सांसद बनी हैं। उन्होंने इसे घोटाला क्यों कहा, वो इस पूरे मुद्दे के बारे में क्या कहती हैं, ये मामला क्या है, सुनिए उनके साथ किया गया मेरा ये इंटरव्यू। नमस्कार दोस्तों, और आप सभी का एक नए एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है सोहित मिश्रा। फिलहाल मैं मुंबई Congress के दफ्तर में हूं और यहां पर पहले भी जब हम आए थे तब मुंबई Congress की जो अध्यक्ष थी उनसे बातचीत की थी। तब हमने आपको बताया था कि कैसे महाराष्ट्र के जो विधानसभा है वहाँ पर अदानी का मुद्दा बड़ा बना था, धारावी का मुद्दा बना था। अब एक बार फिर से हम Varsha Gaikwad से ही जुड़ रहे हैं। जब पिछली बार हम आपसे मिले थे तब आप विधायक थी, अब आप सांसद हैं। पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई।
जब हम मैम पिछली बार बात कर रहे थे, आप धारावी को रिप्रेजेंट तो कर ही रही थी और आपने ये बात कहा था कि धारावी में जिस तरह से अदानी की ओर से रीडेवलपमेंट का पूरा मुद्दा है उसके खिलाफ आप लगातार बोल रही थी। आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं, आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, आपने एक लैंड स्कैम की बात की, आपने ये कहा कि जो धारावी में रीडेवलपमेंट की बात है उसे लेकर अलग अलग जगहों पर अब ज़मीन दी जा रही है। मुंबई के मुद्दे को आपने उठाया, क्यों आपको ये लगता है कि लैंड स्कैम है और ये क्या लैंड स्कैम है, अगर आप ये भी बता सकें।
देखिए, मुझे लगता नहीं है, मुझे मालूम है कि ये लैंड स्कैम है, क्योंकि धारावी के नाम पे जो ज़मीन दी जा रही है, जिसका जिक्र मैंने थोड़ी देर पहले किया, क्योंकि आपको मालूम है कि धारावी के टेंडर के बारे में मैंने सवाल उठाए, कोई जवाब नहीं मिला, मैनिपुलेटेड टेंडर था। सेकंड मैंने सवाल पूछे कि भैया आप TDR और FSI के लिए DC rule बदलते हो, उसका जवाब मुझे नहीं मिला। अब नया स्कैम किया है आपने धारावी के डेवलपमेंट के नाम पे पहले मिठागर के सॉल्ट प्लांट की लैंड ले ली, फिर आपने उसके बाद ले ली कौन सी लैंड, मुलुंड चेक नाका, जकात नाका ली, उसके साथ डंपिंग ग्राउंड, उसके बाद आपने अभी मेरे डेयरी के ऊपर ध्यान देना चालू किया।
मुलुंड जकात नाका, डंपिंग ग्राउंड। हम्म
अब मदर डेयरी के ऊपर जो आपका ध्यान है, जैसे 21 एकड़ ज़मीन उनको देने की बात चल रही है, मेरा यह सवाल है क्या वो उनकी जागीर है?
हम्म
अगर पब्लिक प्रॉपर्टी है, सरकारी गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, मुंबई कर की प्रॉपर्टी है, कुर्ला के रहवासियों की प्रॉपर्टी है, तो कुछ प्रोसीजर तो होगा।
हम्म
तो आपने कुछ प्रोसीजर फॉलो नहीं करते हुए ये ज़मीन उनको दान दे दी।
हम्म
क्यों दे दी? क्योंकि वो देश के प्राइम मिनिस्टर के दोस्त हैं।
हम्म जी।
ये मेरा आरोप है, क्योंकि इसीलिए उनको सबको सपोर्ट हो रहा है। अब मेरा सवाल ये है, पहला तो धारावी के लोगों के लिए ज़मीन दान दे रहे हैं ना आप ये सब, लेकिन हम तो धारावी के लोग कह रहे हैं कि हम धारावी में रहेंगे, तो ये ज़मीनों का करेंगे क्या जो आप नाममात्र दर से दे रहे हो?
हम्म हम्म
और वो भी आप मालूम करना रेडी रेटर कि कितने दर से दे रहे हो, टेंडर में क्या रेट है।
हम्म
ये तो मुझे पत्रकारों को रिक्वेस्ट करना है कि पत्रकार तो मालूम ही नहीं कर रहे और बोल ही नहीं रही है कि कितने रेट में उनको दे रहे हैं।
जी जी जी। नहीं, सही बात है। हम्म जी।
इनको फ्री ऑफ कॉस्ट जैसा लैंड दे रहे हैं, इसीलिए।
25% कम।
लेकिन आप टेंडर के डॉक्यूमेंट में देखना और क्या और अलग है।
जी।
तो मेरा बोलना क्या है कि इसीलिए अडानी जो 2 नंबर पे गए ना, क्योंकि मोदी जी ने उनको बार बार ज़मीनें फ्री में दे दी।
<laughs> हाँ हाँ।
अब मेरा सवाल यह है कि जब मैं मदर डेयरी में गई थी, इतनी ब्यूटीफुल जगह है, आपको लगेगी नहीं मुंबई में है।
हम्म
जब मुंबई में लोगों को खांसी बुखारी हो रही है, जब ओपन स्पेस नहीं है, गार्डन नहीं है, जब वहाँ के लोगों की मांग है कि यहाँ पे गार्डन होना चाहिए, जब 150-200 साल के पुराने वहाँ पे पेड़ है, तो आप उसको काटना क्यों चाहते हैं और किसके लिए देना चाहते हैं?
हम्म हम्म
हम तो नहीं चाहते हम धारावी के लोग वहाँ जाना, हम तो धारावी में घर मांग रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो आप किसके लिए ज़मीन ले रहे हैं और कितने कम दामों में क्यों दे रहे हैं? ये बहुत बड़ा स्कैम है। इसके ऊपर पहले भी एक भाजपा के एक नेता की बड़ी नज़र पड़ी थी, मैं नाम नहीं लेना चाहती हूँ कि मैंने ऑलरेडी नाम लिया था पिछले बार, लेकिन उनकी नज़र पड़ गई। फिर राज्य के मुख्यमंत्री ने MMRDA के माध्यम से प्राधिकरण बनाया और मिनी BKC उनको करने का एक प्लान बनाया।
हम्म
फिर हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर के दोस्त आदरणीय अडानी जी की नज़र पड़ गई।
हम्म
अब अडानी जी के सामने तो कोई नेता बड़ा नहीं, तो मुख्यमंत्री जी की जो नोट थी उसको कचरे में फेंका गया।
और एक नया नोट निकला जो आदरणीय राधाकृष्ण विखे पाटिल जी ने निकाला, जो भाजपा के मंत्री है, और ये ज़मीन उनको देने का काम हुआ।
बिल्कुल।
ना कोई प्रोसीजर फॉलो हुआ, एडवर्टाइजमेंट चाहिए थी, कंसर्न कलेक्टर ने देना चाहिए था। अरे आपका रूल बुक है, उस रूल बुक को भी आपने नहीं इस्तेमाल किया डिस्पोजल के, तो ऐसा तो नहीं होगा ना।
जी।
तो इसीलिए मैं सॉरी, मैं थोड़ा काट रही हूँ आपको, कि इसीलिए मैं कहना चाहती हूँ कि सिर्फ ये प्राइम स्पॉट की ज़मीनें लेना और धारावी के नाम पे लेना, भैया हमें बदनाम मत करो, हमें बदनाम करना छोड़ दो।
आपने जो बात कही, जी जी, नहीं,
हम जो है ना चाहते, हम 100 करोड़ रुपया देश को दे रहे हैं, हम माइक्रो फाइनेंस इंडस्ट्री है, धारावी को धारावी हमने बनाया, हमको धारावी में घर दे दो। ये हमारे नाम पे एक वाइटल प्रोजेक्ट के नाम पे फ्री में ज़मीनें देने का काम चल रहा है और उनके गले में घसे में डालने का काम चल रहा है, उसके खिलाफ हम लड़ाई लड़ेंगे।
बिल्कुल। और ये जो बात कही है दर्शकों, आपको याद होगा जब राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा मुंबई पहुंची थी, तब वो प्रियंका गांधी खुद और Varsha Gaikwad, ये तीनों मंच पर मौजूद थे धारावी में। तब भी अदानी का मुद्दा उठा था और इसके ऊपर हमने पहले भी वीडियोस किए हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, ये जो dharavi redevelopment की बात की जा रही है, अब वहाँ पर क्योंकि जो लोग रह रहे हैं, ये कहा जा रहा है कि उन्हें पुनर्स्थापित किया जाना है। इसके लिए अदानी को कहाँ कहाँ पर कितनी ज़मीन मुंबई में दी गई है। रेलवे की ओर से 45 एकड़ ज़मीन दी गई है। मुलुंड जकात नाका, जहाँ से मुंबई की शुरुआत होती है, वहाँ पर 18 एकड़ ज़मीन दी गई है। मुलुंड में ही एक डंपिंग ग्राउंड है, वहाँ पर 46 एकड़ ज़मीन दी गई है। जिस सॉल्ट पैन का बात किया गया मुंबई के, वहाँ पर 283 एकड़ ज़मीन दी गई है। मानखुर्द में एक डंपिंग ग्राउंड है, वहाँ पर भी 823 एकड़ ज़मीन की बात की जा रही है। बीकेसी के जी ब्लॉक में 17 एकड़ ज़मीन दी जा रही है। और जो अब नया मामला सामने आया है कि कुर्ला में जो डेयरी है, वहाँ पर 21 एकड़ ज़मीन दी जा रही है। और इस पर भी मैं आपको बता दूं, ये जो दाम बताया गया है, ये जो वहाँ की जो रेट्स है उससे 25% कमी की है। तो धारावी के नाम से ये शुरुआत होती,
प्रतिबंध कम नहीं है भाई साहब, रेडी रेटनर के 25% और टेंडर में कुछ अलग है, तो उसका पढ़ाई आप करके आइए।
आप तो कह रहे हैं मुफ्त है। हाँ हाँ जी, तो आप कह रहे हैं कि एकदम फ्री के ही दाम पे दे रहे हैं।
तो मतलब नाम मात्र दर में फ्री में लगभग दे रहे हैं, 100 फ्री में दे रहे हैं।
तो ये धारावी के नाम पर एक तरीके से पूरा मुंबई जो है वो दिया जा रहा है। राहुल गांधी ये मुद्दे को लगातार उठा रहे हैं, आप तो उठा ही रही हैं, राहुल गांधी खुद धारावी में आकर इस मुद्दे को उठाया था। आपने अभी इससे पहले कुछ समय पहले ये कहा कि एकनाथ शिंदे कुछ और चाहते थे लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई। क्यों आपको ऐसा लगता है? यानी क्या इस महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री की भी इस देश राज्य में नहीं चलती?
भैया मैंने पहले भी उन पे कहा है, उनका यूडी डिपार्टमेंट में 4 बार फाइल गई, यूडी डिपार्टमेंट ने कहा गया कि टीडीआर मत करिए, ये बहुत बड़ा भ्रष्टाचार होगा, लेकिन फिर भी उसके बाद वो दिल्ली में गए, बाद में जाके साइन करके आए।
हम्म हम्म
अभी भी उनके डिपार्टमेंट ने वो प्राधिकरण बनाया कुछ महीने पहले, और वो कि मिनी MMRDA की तरफ से बनाया, और अभी अचानक भाजपा के मंत्री का JR निकलता है, तो उनका सुनते कहाँ है?
हम्म
तो इसे तो मैंने पूछा कौन बड़ा, लेकिन देश के प्राइम मिनिस्टर का दोस्त होने की वजह से उनको मुझे समझ में आ रहा है कि कौन बड़े हो रहे हैं।
हम्म लेकिन आप धारावी को रिप्रेजेंट करते आई हैं, आप धारावी से हैं, अब आप सांसद बन चुकी हैं। धारावी के नाम पे ये सब चीज़ें की जा रही हैं। जब मुलुंड जाने की बात करते हैं तो मुलुंड के लोग तो ये कहते हैं कि हम धारावी के लोगों को नहीं लेंगे, वो प्रोटेस्ट करते हैं। अलग अलग जगह पर ज़मीन दी जा रही है। धारावी के लोग क्या बाहर जाना चाहते हैं? वहाँ पर भी तो डेवलपमेंट किया जा सकता है।
धारावी के लोग धारावी के बाहर जाना नहीं चाहते, इसलिए सर्वे को विरोध कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। और दूसरा सवाल यह है कि मेरा कहना है अभी मिहिर कोटेचा जी को, मंगेश कुडालकर जी को और आदरणीय किरीट सोमैया साहब को, अरे मैं तीनों का भी नाम मैं बता रही हूँ।
ये तीनों बीजेपी के विधायक हैं जिन्हें नहीं पता। हाँ जी।
अभी हम मोमेंट कर रहे हैं, उस मोमेंट में आ जाइए, सरकार के खिलाफ उतरिए, देश के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ बोलिए।
हम्म हम्म
आपके दोस्त के कारण हमारी ज़मीन जा रही है, आपके दोस्त के कारण लोग वहाँ पे आ रहे हैं। तो तीनों से मेरा आह्वान है, रास्ते में उतरिए और सरकार के खिलाफ आंदोलन कीजिए, देश के प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ बोलिए, अडानी को ज़मीन नहीं मिलनी चाहिए, ये स्टैंड लीजिए।
राहुल गांधी तो अब तक संसद में इस मुद्दे पर बोलते रहे थे, आप विधानसभा में बोलती आई थी, अब आप भी संसद में हैं तो वो तो मुद्दा उठाते हैं अदानी का, वर्षा गायकवाड़ भी हमें संसद में ये मुद्दा उठाते नजर आएंगी। तो आपकी मांग क्या है इस पूरे मुद्दे में? क्योंकि वो एक तरफ सर्वे करने की बात करते हैं, यहाँ पर प्रोजेक्ट्स देने की बात होती है, ज़मीन देने की बात होती है, तो आप तो विरोध कर रहे हैं, वो ज़मीन देने की बात कर रहे हैं। अभी आप लोग आगे क्या करेंगे और ये मांग क्या है? और इसे आप क्योंकि स्कैम कह रहे हैं तो आप इसमें क्या मांग करेंगे?
देखिए, मेरा कहना ये है, पहला तो ये है कि मेरा कहना है कि हम इसके ऊपर लीगल और रास्ते की लड़ाई लड़ेंगे।
हम्म
मैं उनके जो अभी जो लोग उधर इको जो के लिए, टूरिज़्म के लिए या वहाँ का जो इन्वायरमेंटल के लोग हैं जो लड़ाई लड़ रहे हैं, उनके साथ लड़ने का काम करूँगी। क्योंकि आरे के बाद ये और एक जगह है जिसके ऊपर ये नज़र पड़ गई है और ये बड़े बिल्डर को और बड़े डेवलपर को और दोस्तों को मदद करने के चक्कर में मुंबई करके की जगह जा रही है।
हम्म बिल्कुल। हम्म
मुंबई कर को भले कितनी तकलीफ हो कोई बात नहीं, लेकिन दोस्तों का होना चाहिए। तो आप जो पूछ रहे हैं ना सवाल के, हम तो विधानसभा में भी लड़ते थे, संसद में भी लड़ेंगे, लेकिन सड़क पे भी लड़ेंगे।
हम्म
लोगों के न्याय हक के लिए हम सड़क पे भी लड़ेंगे, वक्त आएगा तो जुडिशरी में भी जाएंगे, हम यह लड़ाई लड़ते रहेंगे।
हम्म
देखिए, मैं हमेशा आवाज़ उठाते आ रही हूँ। मैं तो धारावी का बहुत ऋण व्यक्त करना चाहती हूँ कि जिस तरह से उन्होंने मुझे प्यार दिया, आदर दिया और मुझे अपना फैमिली सदस्य हूँ मैं उनकी, तो मेरी फैमिली की लड़ाई में सबसे पहला नाम मेरा रहेगा हर बार।
हम्म बिल्कुल। तो ये जो पूरा मुद्दा था जो वर्षा गायकवाड़ जी ने यहाँ पर समझाने की कोशिश की, शुरुआत धारावी से होती है। ये कहा जाता है कि जो धारावी की ज़मीन है उसे डेवलप किया जाएगा, एक एक कर जो है यह मुद्दा बड़ा बनता है और अब ये मुद्दा इतना बड़ा बन चुका है कि धारावी के नाम पर अलग अलग जगह की ज़मीन जो है वो अदानी को दी जा रही है। अब इसे लेकर Congress का ये आरोप है कि एक स्कैम है। अब इसके ऊपर क्या कोई कार्रवाई होती है ये देखना अहम होगा, लेकिन ये तो समझिए कि एक प्रोजेक्ट के चलते अब धीरे धीरे एक कॉरपोरेट को आधी से ज़्यादा मुंबई दी गई है और यही आज हमको आप इस वीडियो में बताने की कोशिश कर रहे हैं। वर्षा गायकवाड़ क्योंकि अब सांसद बनी हैं तो बहुत लोग उनसे मिलने भी आए हुए हैं, लेकिन ये मुद्दा वो लगातार उठाती रही हैं और ये जो नया मुद्दा है और ये जो खेल है वो हम उन्हीं की ज़ुबानी आपको समझाने की कोशिश इस वीडियो में करते नजर आए। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया और आपको समझ में आया कि कैसे मुंबई की ज़मीन एक एक कर एक कॉरपोरेट को दी जा रही है, तब भी आप इसे दूसरों के साथ साझा करें।
इसके साथ ही अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। हम इस तरह के वीडियोस लगातार करते रहते हैं। मेरा नाम है सोहित मिश्रा और आप देख रहे हैं sohit Mishra official. फिलहाल इतना ही, नमस्कार।